नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे स्विगी के बारे में। आपको बता दूं कि अगर आपको अपॉइंटमेंट रीसेट करना है तो जो हब वाला प्रेफरेंस था वहां पर आप देख रहे होंगे ऊपर चेंज करने का ऑप्शन आ रहा है। एक बार और दिखा दूं, ये जो सारे ग्रीन टिक आ रहे हैं उसके सबसे नीचे वाला जहां पे एड्रेस आता है, जहां पे आपको जाना पड़ता है, वहीं पर आपको चेंज वाले सेक्शन पे जाना है। और यहाँ से आप देख रहे होंगे डेट यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं। 14 दिसंबर 2020 थी जब मैं लास्ट टाइम जाने वाला था, लेकिन उसके बाद मैं गया नहीं। उसके बाद इसको भी करंट का चेंज करना चाहें तो यहाँ पे डेट का चेंज करने का कैलेंडर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप ईयर सेलेक्ट कर सकते हैं, उसके बाद जो मंथ है वो, और उसके बाद डेट। तो अभी ये 10 तारीख को चलिए मैं इसको सेट कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे 10 तारीख मैंने सेट कर दिया, ठीक है। 10 क्यों, जो भी आपका प्रेफरेंस हो, मंडे को कर लेता हूँ। तो मंडे यहाँ पे आप देख रहे होंगे 14 फरवरी के लिए मैंने यहाँ पे सेट कर दिया। उसके बाद सेलेक्ट कर दीजिए और फिनिश एंड विजिट हब ऐसा लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हब प्रेफरेंस पे आप जाएंगे तो देखिए 14 फरवरी 2022 के लिए मेरा विजिट, विजिट शेड्यूल ऑन 14 फरवरी 2022 हो गया है। और चेंज का बटन वहाँ पे आपको दिख रहा होगा, उस पर करेंगे तो आप क्लिक करके सेलेक्ट और विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे और हेल्प वाले सेक्शन में आप देख रहे होंगे how to join Swiggy. तो ये देखिए जो ऐप है वहाँ पे आप जा कर के इसमें कहा गया है कि रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद विजिट करिए, टी शर्ट ले लीजिए और आपका जो डिलीवरी बैग है वो ले लीजिए। उसके बाद आपका जो बैकग्राउंड है वो चेक होगा, और बैकग्राउंड चेक ये होता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरीफाई किए जाते हैं और उसके बाद एक्टिव हो जाता है और ऑर्डर आने लग जाते हैं और आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पे हेल्प वाले सेक्शन में आप जब रजिस्ट्रेशन कर लेंगे या कर रहे होंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जनरल क्वायरी जो होती है वो यहाँ पर पूछी गई है, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी वगैरह ये आप देख रहे होंगे, पॉज करके देख लेना। 18 साल होना चाहिए, डीएल और आपका आरसी वगैरह वो सब कंप्लीट होना चाहिए, स्कूटर, बाइक, साइकिल जो भी आप लगाना चाहें इसमें लगा सकते हैं और डिलीवरी का काम स्टार्ट करके अर्निंग कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको बताया कि कैसे आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं अपना अपॉइंटमेंट, जो भी डेट होती है उसको। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जो हेल्प वाला सेक्शन मैं आपको लगातार दिखा रहा हूँ इसलिए क्योंकि कई सारे क्वेश्चन के आंसर आपको इस वाले सेक्शन में मिल जाएगा। जो फैक्ट्स के क्वेश्चंस होते हैं, जो यहाँ पे आप क्वेश्चन देख रहे होंगे, फिर उसको टैप करो और उसके बाद वहाँ पे आंसर आपको मिल जाएगा। हब प्रेफरेंस में जा करके चेंज जा करके आप इसको चेंज कर सकते हैं डेट को, और फिर उस दिन विजिट कर सकते हैं जो भी एड्रेस आ रहा होगा। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार, अगली वीडियो में मुलाकात होगी।